नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आस्था ग्यान चैनल में, जहां हम आपके जीवन से जुड़े आध्यात्मिक और धार्मिक पहलूओ पर गहराई से चर्चा करते हैं। क्या आपने कभी सोचा है कि सुबह सुबह कवा देखने का क्या मतलब हो सकता है? हमारे शास्त्रों में कववे को विशेश संकेत देने वाला पक्षी माना गया है। ये संकेत हमें भविश्य में होने वाली घटनाओं की पूर्व सूचना दे सकते हैं। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि सुबह सुबह कवा देखना क्या संकेत देता है और इसका हमारे जीवन पर क्या प्रभाव पड़ता है। साथ ही हम यह भी जानेंगे कि कौवे का संबंध शनी देव से क्यों माना जाता है और शनी देव की कृपा पाने के क्या उपाय है तो इस दिल्चस्प जानकारी के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखे और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर ले और वीडियो को लाइक भी करे ताकि आपको भविश्य में ऐसी और भी अद्भुत जानकारियां मिलती रहे कौवे का हिंदु धर्म में विशेश महत्व है कौवे को शनी देव का वाहन माना जाता है और शनी देव को न्याय का देवदा कहा जाता है ऐसी मान्यता है कि जो व्यक्ति सच्चे मन से कौवे की सेवा करता है उस पर शनी देव की विशेश कृपा होती है इसके अलावा पित्र पक्ष के दोरान कौवों को भोजन कराना भी हमारे पित्रों की आत्मा को तृप्त करने का एक माध्यम माना जाता है कौवे की उपस्तिती हमारे आसपास एक तरह का संदेश होती है सुबह-सुबह कौवा देखने का अर्थ है कि आपका भाग्य आपके साथ है ये संकेत देता है कि आप जल्द ही किसी बड़ी सफलता की और बढ़ने वाले है शास्त्रों में कौवा को सूचना देने वाला पक्षी माना गया है जो यह बताता है कि आपके जीवन में सकारात्मक परिवर्तन आने वाले है। अगर आपको भी कभी सुबह सुबह कवा दिखा है और आप जानना चाहते है कि इसका आपके जीवन पर क्या असर होगा तो कमेंट में हमें बताएं। साथ ही वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें ताकि हम ऐसी और भी रोचक जानकारिया आपके साथ साजा कर सकें। अब आईये समझते है कि कववे का विभिन परिस्थितियों में दिखना क्या दर्शाता है। कई बार हम कववे को उड़ते हुए या चछत पर बैठे हुए देखते है। यदि कववा आपके घर की चछत पर बैठकर लगातार कांफ कांफ कर रहा है तो इसका मतलब है कि कोई महत्वपूर्ण सूचना आपके पास आने वाली है। यदि कववा आपके चछत पर बैठकर बार-बार बोलता है तो यह शुब समाचार की सूचना हो सकती है। यह संकेत देता है कि आपके घर में खुशिया आने वाली है। कववे का आपके आसपास उड़ना यदि कववा आपके आसपास उड़ रहा है तो यह इस बात का संकेत हो सकता है कि कोई आपको मिलने आने वाला है या आपके जीवन में कोई नई शुरुवात होने वाली है कववे का संबंद शनी देव से जुड़ा हुआ है शनीदेव को न्याय का देवता माना जाता है और उनकी कृपा पाने के लिए कई लोग कौवे को भोजन कराते हैं कौवे को भोजन कराना शनीदेव की कृपा पाने का एक प्रभावी उपाय माना जाता है जो लोग शनी की ढहिया या साड़े साती से प्रभावित होते है वे कौवे की सेवा करके शनी देव की कृपा प्राप्त कर सकते है शनीवार के दिन कौवे को भोजन कराने से शनी देव की विशेश कृपा प्राप्त होती है शनिदेव की कृपा से व्यक्ति के जीवन में आ रही सभी बाधाय समाप्त हो जाती है और उसे जीवन में उन्नती प्राप्त होती है अगर आप भी शनिदेव की कृपा प्राप्त करना चाहते है तो शनिवार को कौवे को भोजन कराना ना भूले और इस जानकारी को अपने दोस्तों के साथ शेयर करे ताकि वे भी इसका लाब उठा सके साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर ले और घंटी के आइकन को दबाए ताकि आपको ऐसी महत्वपूर्ण जानकारिया सबसे पहले मिले कववे को हमारे पितरों का प्रतिनिदी भी माना जाता है पितरपक्ष के दौरान कववे को भोजन कराना हमारे पूरवजों की आत्मा को शान्ति और त्रिप्ति प्रदान करने के लिए किया जाता है ये भी माना जाता है कि अगर कौवे को सही तरीके से भोजन कराया जाए तो हमारे पितर हमसे प्रसन्न होते हैं और हमें आशिरवात देते हैं यदि आप चाहते हैं कि आपके पितर आपसे प्रसन्न रहे तो कौवे को भोजन कराना एक शुब उपाय हो सकता है इसके लिए आप पितरपक्ष के समय कौवे को चावल तिल और अन्य शुद्ध भूजन अर्पित कर सकते हैं यह आपके पितरों को द्रिप्त करेगा और वे आपकी उन्नतिके मार्ग को प्रशस्त करेंगे अगर आपको यह जानकारी उप्योगी लगी हो तो वीडियो को लाइक जरूर करें और इसे अपने परिवार के साथ शेयर करें अगर आप ऐसे और भी उपाय जानना चाते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले कवे का हमारे जीवन में धार्मिक और आध्यात्मिक महत्व है सुबह सुबह कवा देखना हमारे लिए शुब संकेत होता है और यह दर्शाता है कि हमारे जीवन में सकारात्मक बदलाव आने वाले है शनीदेव की कृपा प्राप्त करने के लिए कववे की सेवा करना एक महत्वपूर्ण उपाय है आशा करते हैं कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा यदि आपके पास कोई सवाल या सुझाव हो तो हमें कमेंट में जरूर बताए वीडियो को लाइक करे, चैनल को सब्सक्राइब करे और घंटी के आइकन को दबाए ताकि आप हमारी अगली वीडियो को सबसे पहले देख सके धन्यवाद और मिलते हैं अगले वीडियो में एक और रोचक विशे के साथ